नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी exam helper में। तो दोस्तों IBPS की तरफ से rrb की यानी कि रीजनल रूरल बैंक की रिक्रूटमेंट निकली हुई है, जो कि आपकी ग्रामीण बैंक की भर्ती है, जिसमें आपका असिस्टेंट मैनेजर के पद पर ग्रुप ए की पोस्ट निकली है, ऑफिसर लेवल की पोस्ट है, जिसे आप ऑफिसर स्केल फर्स्ट के नाम से भी जानते हैं, या हम इसे जो फेमस है लोगों के बीच में जो है RRB PO के नाम से फेमस है। तो उसी भर्ती को लेकर हम यहाँ पर आपको पूरी डिटेल बताने वाले हैं कि किस तरीके से इस भर्ती में चीज़ें होने वाली हैं, अप्लाई डेट से लेकर इसके प्री जो पूरा सिलेक्शन होता है, फाइनल सिलेक्शन तक, इसके रिजल्ट तक पूरी क्या-क्या चीज़ें रहने वाली है, पूरा कुछ आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। आपका भी सपना है कि आपको एक गवर्नमेंट ऑफिसर बनना है, तो ये अपॉर्चुनिटी मिस मत कर देना, पूरा कुछ ध्यान से देखिएगा, बहुत ही कम समय में आप इसमें सिलेक्शन ले सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर IBPS की तरफ से रिक्रूटमेंट निकली हुई rrb की, यानी कि रीजनल रूरल बैंक्स की, जिसमें आपके असिस्टेंट मैनेजर ग्रुप ए की पोस्ट निकली हुई है, जिसे हम ऑफिसर स्केल फर्स्ट के नाम से यहाँ पर जानते हैं। ग्रामीण बैंक की भर्ती है, ये जो भर्ती होती है वो आपकी स्टेट वाइज भर्ती निकलती है, यानी कि आपको आपकी ही स्टेट में जॉब करने का मौका मिलता है। तो इस जॉब को खाली मत जाने देना, आपको सिलेक्शन लेना है इस बार। तो चलिए देख लेते हैं, ऑल इंडिया की वैकेंसी है, ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चलिए फुल सिलेक्शन प्रोसीजर इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो देख लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले अप्लाई करने की डेट देख लेते हैं कि अप्लाई करने की डेट क्या रखी गई है। तो दोस्तों इसकी अप्लाई करने की जो डेट है 7 जून से इसके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है, 7 जून से, और लास्ट डेट जो है वो इसकी 27 जून रखी गई है, ठीक है। तो 7 जून से इसके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं, 27 जून लास्ट डेट है। तो अभी तक आपने फॉर्म नहीं भरे हैं तो जाके कल ही इसके फॉर्म भर दिएगा, नया फोटो वगैरह खिंचवा लेना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बात कर लेते हैं इसकी फ़ीस क्या रखी गई है। तो फीस की यदि हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू कैंडिडेट के लिए यहाँ पर जो फीस रखी गई है, ठीक है, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए वो है वन सेवेंटी फाइव रुपीज़, और जो अदर्स हैं, अदर्स के लिए यहाँ पर आपकी फ़ीस रखी गई है एट फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। ये आपकी फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है दोस्तों, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है, ये आपका फीस स्ट्रक्चर रहेगा। बात कर लेते हैं एज क्या मांगी गई है। तो इसकी एज की अगर हम बात करें तो दोस्तों 18 से 30 साल के बीच में कोई भी व्यक्ति है तो इसका वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है। कितना, 18 से 30 साल के बीच में अगर आपकी एज है तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। वहीं आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको 5 साल का रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। वहीं आप ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो आपको 3 साल का रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा। बाकी जो अदर रिलैक्सेशन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी यानी कि क्वालिफिकेशन, कौन सी डिग्री या डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। तो आपने किसी भी सब्जेक्ट से, ठीक है, एनी सब्जेक्ट से अगर आपने ग्रेजुएशंस कर रखा है, ठीक है, ग्रेजुएशंस कर रखा है तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। आपके पास स्नातक की डिग्री है या कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। मिनिमम 55 फिफ्टी परसेंट उसमें आपके मार्क्स होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये योग्यता मांगी गई आपकी। बात कर लेते हैं exam pattern या सिलेबस क्या रहने वाला है, यानी कि एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाएगा और वो जो टॉपिक्स आपके पूछे जाएंगे उसके अंदर उसका जो पूरा सिलेबस है वो हमारा क्या रहने वाला है। तो चलिए इसी को जान लेते हैं। तो देखिए exam pattern सिलेबस, देखिए इसका जो एग्जाम है वो तीन फेजेस में होगा, ठीक है। एक होगा फेज़ वन, फेज़ वन होगा, फेज़ टू होगा एंड फेज़ थ्री होगा, ठीक है। तीन फेजेस में इसका एग्जाम होगा, ओके। तीन फेजेस में इसका एग्जाम होने वाला है। फेज़ वन में जो होगा आपका प्री एग्जाम होगा, क्या होगा, प्री, प्री एग्जाम होगा, प्रीलिम्स एग्जाम होगा, जिसमें आपका दो सब्जेक्ट पूछे जाएंगे। क्या होगा, दो सब्जेक्ट आपके पूछे जाएंगे। एक आपका रीजनिंग पूछा जाएगा, चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के। दूसरा आपका मैथ्स क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जिसे कहते हैं, चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के आपसे पूछे जाएंगे। ओके, टोटल 45 मिनट आपको मिलेगा, यानी कि 80 क्वेश्चन 80 मार्क्स मिलेंगे, 45 मिनट्स में आपको ये करना होगा, ठीक है। तो ये आपका प्रीलिम्स का सेक्शन रहेगा। जब आप फेज़ वन क्लियर कर लेंगे, ठीक है, तो आपका फेज़ टू होगा जो कि आपका मेंस एग्जाम रहने वाला है। मेंस में आपको पांच सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, ठीक है। अभी आपको इसका डिटेल सिलेबस बताने वाला हूँ, फेज़ वन का, फेज़ टू का, ठीक है। तो फेज़ टू में exam pattern क्या रहेगा दोस्तों बता देता हूँ मैं, ठीक है। फेज़ टू में जो आपका exam pattern रहेगा, टोटल आपके पांच सब्जेक्ट यहाँ पर पूछे जाएंगे। कौन-कौन से रहेंगे, सबसे पहले तो रीजनिंग और मैथ जो आपका प्री में था वो रहेगा। इसके बाद आपका एक इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक सेलेक्ट करना है, या तो इंग्लिश या हिंदी। वो जब आप पेपर देंगे तो वहाँ पर ऑप्शन आता है कि आपको कौन से सॉल्व करना है, इंग्लिश करना है, हिंदी। तो हिंदी मीडियम वाले छात्रों के लिए काफ़ी बेनिफिट होता है कि अगर उनको हिंदी करना है तो वो हिंदी चूज़ कर सकते हैं, इंग्लिश करना है तो इंग्लिश चूज़ कर सकते हैं। तीन सब्जेक्ट हो गए, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक। इसके बाद चौथा रहेगा कंप्यूटर, पांचवा आपका रहेगा जीके, ठीक है। सभी क्वेश्चंस जो रहेंगे कुछ इस प्रकार रहेंगे जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। मैथ रीजनिंग से 40 क्वेश्चन 50 मार्क्स के रहेंगे, कंप्यूटर से 40 क्वेश्चन 20 मार्क्स के रहेंगे, हिंदी या इंग्लिश चूज़ करते हैं तो उसमें 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स और जीके में 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, टोटल 200 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स के रहेंगे। टोटल 2 घंटे आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। तो ये आपका कुछ मेंस का सिलेबस रहेगा। Then आपका फेज थर्ड होगा जो कि आपका इंटरव्यू रहने वाला है। इंटरव्यू ऑन, आपका ऑफलाइन होता है, जो कि आपके स्टेट में ही एक या दो सेंटर बने होते हैं, वहाँ पर आपको जाके देना होता है जब आपका मेंस एग्जाम क्लियर हो जाता है। और जो आपका फाइनल सिलेक्शन होता है वो फेज़ वन और फेज़ टू, वो फेज़ टू और फेज़ थ्री के आधार पर होता है। ये केवल आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है, इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिएगा। बात कर लेते हैं इसकी डिटेल सिलेबस की। इसके डिटेल सिलेबस में क्या-क्या पूछा जाएगा, तो हम सबसे पहले फेज़ वन का सिलेबस देख लेते हैं। फेज़ वन का सिलेबस यहाँ पर है, ये रीजनिंग का सिलेबस है, इसे नोट डाउन कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना। ये आपका मैथ्स का सिलेबस है, इसको भी आप नोट डाउन कर लेना, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना। बात कर लेते हैं फेज़ टू के सिलेबस की दोस्तों। फेज़ टू में जो रीजनिंग का सिलेबस रहेगा वो कुछ इस प्रकार रहेगा। बात कर लेते हैं फेज़ टू के मैथ्स सिलेबस की, तो कुछ इस प्रकार रहने वाला है। बात कर लेते हैं आप जीके और करंट अफेयर की तो कुछ इस प्रकार से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसके बाद इसके बाद इंग्लिश की बात करें तो कुछ इस प्रकार से आपके टॉपिक्स रहने वाले हैं, इनको नोट कर लेना, इन्हीं टॉपिक से आपका क्वेश्चन आने वाला है। हिंदी में जो टॉपिक पूछे जाते हैं वो ये पूछे जाते हैं। इसके बाद बात कर लें दोस्तों जो आपका कंप्यूटर होता है उनसे ये सारे टॉपिक से आपका जो कंप्यूटर है वो पूछा जाता है। तो पूरा हमने प्री का और मेन्स का यहाँ पर आपको सिलेबस बता दिया। बात कर लें फेज थर्ड जो कि इंटरव्यू रहने वाला है, इसका इंटरव्यू मैं क्रैक कर चुका हूँ ऑलरेडी, तो आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा कि किस तरीके से इंटरव्यू में यहाँ पर चीज़ें देखी जाती हैं। हो सकता है तो इस वीडियो के अंत में मैं वीडियो लगा दूंगा कि इंटरव्यू में क्या क्या चीज़ें आपके साथ होती हैं, तो वहाँ से जाके आप देख लेना। इंटरव्यू ऑलरेडी मैं इसका यहाँ पर अटैम्प्ट कर चुका हूँ एक बार, ठीक है। हालांकि फाइनल सिलेक्शन मेरा नहीं होता, एक नंबर से मैं रह गया था, पर मैंने यहाँ पर पूरा यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। दो दो बार मैंने मेन्स दिया हुआ तो आपको अच्छे तरीके से मैं बता सकता हूँ, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी निकली हुई है, ठीक है। तो बात कर लेते हैं दोस्तों नंबर ऑफ वैकेंसीज की। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करूँ, total total all over India में जो वैकेंसी है वो है तीन हज़ार पाँच सौ तिरासी अभी तक की स्थिति में, क्योंकि यहाँ पर कुछ बैंक्स ने नो नॉट रिपोर्टेड दिया था। पहले चौंतीस सौ निन्यानवे वैकेंसी थी, चौंतीस सौ निन्यानवे, फिर इसमें कुछ इंक्रीमेंट देखा गया, अभी इसमें और बढ़ोतरी होगी तो ये वैकेंसी लगभग चार साढ़े चार के आसपास आपकी होने वाली है, क्योंकि कुछ बैंक्स ने नॉट रिपोर्टेड यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। स्टेट वाइज वैकेंसी अगर आपको देखनी तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपनी स्टेट के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूँ, जैसे कोई अगर एमपी से बिलोंग करता है तो वहाँ पर दो बैंक है, एक है आपका मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक, दो है दूसरा है आपका मध्यांचल ग्रामीण बैंक, जहाँ पर कुछ वैकेंसी कुछ इस प्रकार देखने को आपको मिलेंगी, ठीक है। कुछ इस प्रकार से वैकेंसी देखने को मिलेंगी। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक की बात करें तो वहाँ पर आपकी एससी की वैकेंसी है चौबीस, एसटी की वैकेंसी है बारह, ओबीसी की है तैंतालीस और ईडब्ल्यूएस की सोलह और जनरल की तीन, जनरल की सिक्सटी सिक्स, टोटल आपकी वन सिक्सटी वन वैकेंसी है। इसी तरीके से मध्यांचल ग्रामीण बैंक में टोटल एक सौ दस वैकेंसी है। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो यहाँ पर वैकेंसी निकली है। और दोस्तों आपको जिस स्टेट से फॉर्म भरना है उस स्टेट से ही भरिएगा, क्योंकि यहाँ पर लैंग्वेज का बैरियर आता है। अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म भर देते हैं तो आपको लैंग्वेज टेस्ट भी देना पड़ेगा, जो कि आपका फेज़ फोर में काउंट हो जाएगा। तो आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं, जो लैंग्वेज आपको आती है उसी स्टेट से फॉर्म भरिएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए एग्जाम की डेट बात कर लेते हैं। तो प्रीलिम्स का जो आपका एग्जाम है ये आपका होने वाला है अगस्त के मंथ में, ठीक है। अगस्त के मंथ में आपका प्रीलिम्स हो जाएगा। मेंस की बात करें तो सितंबर या अक्टूबर के मंथ में आपका होने वाला है, ये फिक्स है डेट। और इंटरव्यू आपका हो जाएगा नवंबर के मंथ में, और इसका जो फाइनल रिजल्ट है आपको एक जनवरी 2025 को देखने को मिल जाएगा। यानी कि सिक्स मंथ के अंदर ये पूरी जो आपकी ये पूरी जो भर्ती होती है वो कंप्लीट किए किए जाती है आईपीएस के द्वारा। तो बहुत ग्रेट अपॉर्चुनिटी, छः मंथ में आप सरकारी ऑफिसर बन सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं सैलरी कितनी वाली है। सैलरी तो भाई अपने आप में एक चीज़ रहती है भाई कि सैलरी तो क्या मिलेगी, इसमें सैलरी के बारे में बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको सैलरी का स्ट्रक्चर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। पहले इसकी जो सैलरी थी दोस्तों छत्तीस हज़ार कुछ बेसिक था, बट अभी ट्वेल्थ बार पर टाइट लग चुका है तो उसकी सैलरी इंक्रीज हो चुकी है। तो अब इसका बेसिक देख सकते हैं आप, यहाँ पर सैलरी दिख रही हुई चालीस हज़ार से ज़्यादा इसका बेसिक हो चुका है। और जो फाइनल सैलरी आपको पूरा कुछ इसमें एच आर ए वगैरह, डी ए वगैरह, जो भी स्पेशल अलाउंस वगैरह हैं मिला के जो सैलरी बनती है आपकी सेवेंटी फोर थाउजेंड से भी ज़्यादा सैलरी मिलती है। ये अलग अलग सिटी में वेरी कर सकता है। अगर आप एक्स सिटी में हैं तो ये सैलरी और भी ज़्यादा दिखेगी, वाई सिटी में तो और दिखेगी, एक्स सिटी में तो थोड़ी कम देखने को मिल सकती है। चार से पाँच हज़ार का अंतर हर चीज़ में देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये कुछ सैलरी रहेगी, तो ये एक सैलरी बहुत बड़ा मोटिवेशन आपके लिए काम करने वाली है, ठीक है। सैलरी हो गई हमारी। बात कर लेते हैं जॉब प्रोफाइल या लोकेशन क्या रहेगी। जॉब प्रोफाइल वैकेंसी आपको ऑफिसर की जॉब मिलने वाली है बैंक में, जो कि पीओ रहता है बेसिकली, जहाँ पर आपको लोन सेक्शन करना होता है, चेक्स से रिलेटेड आपके वर्क्स होते हैं, है ना, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स वगैरह के, और जो अथॉरिटी आपको देना होती है, कोई भी ट्रांजेक्शन्स कर रहा है, कोई व्यक्ति है जो पचास हज़ार से ऊपर का अमाउंट निकालने आता है, तो क्लर्क उसको, जो कैशियर होता है वो उसको बोलता है कि आप इसको जाइए वहाँ से पास करा के लाइए टोकन वगैरह, तो वो चीज़ आपको करनी होती है। पूरा ऑफिसर लेवल का आपको काम करना होता है, ऑनलाइन सारा काम आपको करना होता है, और लास्ट में जो फाइनेंशियल ईयर कंप्लीट होता है तो आपको हिसाब पूरा बनाना पड़ता है, ठीक है। इसमें सबसे बड़ी खासियत है कि आपको ओवर टाइम नहीं करना पड़ता, क्योंकि ये जो ज़्यादातर बैंक है रूरल एरियाज में होते हैं, तो आपको पाँच से छः बजे तक ही काम करना होता है अदर्स बैंक की अपेक्षा में। अदर्स बैंक में रात को साढ़े आठ, नौ, दस दस तक बज जाते हैं, जैसे एस बी आई वगैरह की हम बात करें तो, ठीक है। तो ये आपका जॉब प्रोफाइल है। और लोकेशन जिस स्टेट से आप बिलोंग करेंगे उस स्टेट में जो भी बैंक है वहाँ पर आपको वहाँ पर लोकेशन दी जा सकती है, ठीक है। पूरे स्टेट में कहीं भी आपको लोकेशन दी जा सकती है, ओके। चलिए बात कर लेते हैं प्रीवियस ईयर का पेपर और कट ऑफ की। तो दोस्तों अगर आपको प्रीवियस ईयर का पेपर चाहिए तो प्रीवियस ईयर का पेपर किस तरीके से आता है, किस किस तरीके से चीज़ें दिखती हैं, तो आपको टेक्स्ट बुक के जो मॉक टेस्ट आते हैं, टेक्स्ट बुक का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना फ़ोन में और कंप्यूटर में, तो वहाँ पर आपको इसके मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, ठीक है। और उसके लिए कूपन कोड मांगेगा तो ये वाला कूपन कोड डाल देना B one N W four seven, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको मॉक टेस्ट में क्या क्या देखने को मिल जाता है, मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप इस तरीके से जाएंगे तो यहाँ पर आप एग्जाम्स के सेक्शंस में जाएंगे, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एग्जाम के सेक्शन में बैंकिंग सेक्शन में आएंगे, एक पास में आपको सारे ऑल इंडिया में जितने भी टेस्ट हो रहे हैं सभी मिल जाता है, ठीक है। तो बैंकिंग सेक्शन में आएंगे, बैंकिंग सेक्शन में जितने भी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, देखिए सारा कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा RRB officer scale first, उस पर आप क्लिक करेंगे, मतलब ये आप जब आप परचेस कर लेंगे तो ये सब मिल जाएगा आपको। करना कैसे सेलेक्ट वो बता रहा हूँ, ठीक है। मतलब सेलेक्ट कुछ नहीं करना, एक पास लेना, फिर आपको जब इसका टेस्ट अटेम्प्ट करने आएंगे तो बैंकिंग एग्जाम सेलेक्ट करना, वहाँ पर और RRB officer scale first select करना। देखिए कितने तीन सौ सत्तावन से भी ज़्यादा आपको मॉक टेस्ट यहाँ पर मिलते हैं, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर का पास प्रो मिलता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक मॉक टेस्ट दिख रहा होगा, एक प्रीवियस ईयर का पास प्रो दिख रहा होगा, ठीक है। वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो इसके प्रीवियस ईयर के जो पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। प्रीवियस ईयर में देखिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा दो हज़ार तेईस में पाँच अगस्त को इसका पेपर हुआ था, शिफ्ट टू में और शिफ्ट फर्स्ट में, तो पूरा कुछ आपको यहाँ पर पेपर देखने को मिल जाते हैं। और आपको मालूम होगा कि अगर आपको बैंकिंग एग्जाम निकालना है, ठीक है, ये मैं खुद एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, बैंकिंग एग्जाम निकालना है तो मॉक टेस्ट बेहद जरूरी है। बिना मॉक टेस्ट के आप बैंकिंग एग्जाम नहीं निकाल सकते, मैं लिख के दे सकता हूँ, ठीक है, इस चीज़ को, क्योंकि वहाँ पर आपकी एक्यूरेसी और स्पीड देखी जाती है कि कितनी स्पीड से, कितनी एक्यूरेसी से आप जो है सवालों को हल कर रहे हैं, उसके लिए मॉक टेस्ट आपको लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अभी ठीक है, यहाँ पर आप इस चीज़ इस तरीके से करके आप जो है अटैम्प्ट कर सकते हैं। फ्री में भी चलते हैं, इसके लाइव टेस्ट भी चलते हैं, तो आप पहले वो लेके देख लेना, वो देख के देख लेना, फ्री वाले लाइव चलते हैं, तो आपको अच्छा लगता है तो लेना। Test book number one application है इंडिया में, इसलिए मैंने इसका आपको बताया, ठीक है।
और आपको इसका परचेस करना है तो मैंने आपको बता दिया ये वाला मेरा कूपन कोड है, इसको डाल देना, ठीक है। यहाँ पर डिस्काउंट देखने को आपको मिल जाएगा V one N W four seven. Okay, चलिए बात कर लेते हैं इसका कट ऑफ क्या गया था लास्ट टू ईयर्स का, यानी कि दो हज़ार तेईस और बाईस में। आपको प्री का और मेंस का मैं यहाँ पर कट ऑफ दिखा देता हूँ, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पर आपको मैं कट ऑफ दिखा देता हूँ। देखिए हाँ, यहाँ पर देखिए आपको मैं यहाँ पर शो कर दूंगा तो आप इसको देख लेना। ओके, यहाँ पे RRB PO प्रीलिम्स का कट ऑफ दिख रहा होगा दो हज़ार तेईस का, अलग अलग स्टेट वाइज कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो भी कट ऑफ रहता है तो इसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करनी है। यहीं आप RRB PO मेंस का दो हज़ार तेईस का कट ऑफ भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये आप देख सकते हैं पूरा, पूरा मैंने यहाँ पर कैटेगरी वाइज और स्टेट वाइज दिखाने की कोशिश की हुई है। इसके बाद हम बात करें सेक्शनल कट ऑफ जो RRB की जाती है वो भी यहाँ पर मैंने आपको दिखा दी, मेन्स की कट ऑफ सेक्शनल जाती है। इसके बाद बात करें R I B P S R R B prelims की जो कट ऑफ है दो हज़ार बाईस की क्या गई थी, तो ये कट ऑफ गई थी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा मेंस की कट ऑफ क्या गई थी स्टेट वाइज, तो ये गई थी, ठीक है। इसके बाद सेक्शनल कट ऑफ दो हज़ार बाईस में क्या गई थी, तो ये गई थी। तो आप ये सब देख सकते हैं, स्क्रीन वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट लेके आप, आप ईजिली देख लेगा, और जिसको नहीं दिखाई दे रहा थोड़ा रेजोल्यूशन बढ़ा लेना। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें रहेंगी, अप्लाई डेट से लेकर सारा कुछ मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना। इसी तरह की गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को फॉलो कर लेना, जिसका नाम है द EXAM HELPER. और इससे रिलेटेड कौन सा आपको वीडियो चाहिए तो आप मेरे को बता देना मैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। मैं उसका अगले, अगले वीडियो में उसके जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। चलिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।